बच्चों, आपने पहले स्क्रीन में देखा था कि हमारी आसान Sindhi किताब का नाम आसान Sindhi किताब है। आज हम अब इसकी दूसरा हिस्सा पढ़ेंगे। पहला हिस्सा हमारी ऑनलाइन क्लास में जा चुका है, आज हम इसका दूसरा हिस्सा पढ़ेंगे। धणी सगोरो। स्टूडेंट्स, मैं आपको इस लेसन की पहली लाइन से लेकर लास्ट आखिरी लाइन तक पढ़ूंगी। जो हिस्सा हम पहले पढ़ चुके हैं उसकी भी दोहराई होगी और जो नया है उसकी भी। धणी सगोरो। धणी सगोरो का मतलब है अल्लाह ताला। हिन सारे जहान खे धणी सगोरो पैदा कयो आहे। हू असां सभिनी जो ख़ालिक ऐं मालिक आहे। हुन पंहिंजी कुदरत सां ज़मीन, आसमान, सिज, चंड ऐं तारा बणाया आहिनि। हुन असांजे सुख लाइ पाणी, अनाज ऐं ॿियूं अहिड़ियूं ज़रूरी शयूं पैदा कयूं आहिनि। अलाह साईं ॾाढो महिरबान ऐं बाजारो आहे। हू असां सभिनी तोड़े ॿियनि साह वारनि जी ॾींहं राति संभाल लहे थो ऐं रोज़ी रसाए थो। अज़ीज़ तलबा, ये रिकॉर्डिंग जो है वो हम पहले कर चुके हैं, आज मैंने उसकी सिर्फ आपको दोहराई करवाई है। आज हम अपने इसी सबक का दूसरा हिस्सा शुरू कर रहे हैं। हू हर हंध हाज़िर आहे। असां हुनखे नथा ॾिसूं, पर हू असां सभिनी खे ॾिसे थो। असां जेकी कमु करियूं था सीअ सभु हू ॼाणे थो। असांजा लुकियल कम बि हुन खां ॻुझा कीन आहिनि। धणी सगोरे असांखे इन्ही लाइ पैदा कयो आहे त चङा कम करियूं ऐं चङी चाल हलूं। असांखे घुरिजे त धणी सगोरे खे यादि करियूं ऐं संदसि हुकम ते हलूं। दोहराई। हू हर हंध हाज़िर आहे। वो हर जगह पर हाज़िर है। असां हुनखे नथा ॾिसूं, हम उसको नहीं देख सकते, पर हू असां सभिनी खे ॾिसे थो, मगर वो हम सबको देखता है। वो हम सबको देखता है यानी कि अल्लाह ताला हम सबको देखता है। असां जेकी कमु करियूं था सीअ सभु हू ॼाणे थो। हम जो भी काम करते हैं वो सब जानता है।
असांजा लुकियल कम बि हुन खां ॻुझा कीअं आहिनि। हम जो काम करते हैं वो उससे पोशीदा नहीं होते। हम हम जो भी काम करते हैं वो उससे छुपे हुए नहीं होते, कोई काम भी उससे पोशीदा नहीं है। धणी सघोरे असांखे इन्ही लाइ पैदा कयो आहे त चङा कम करियूं ऐं चङी चाल हलूं। धणी सघोरे यानी कि अल्लाह ताला ने हमें इसलिए पैदा किया है कि हम अच्छे काम करें, नेकी के काम करें और अच्छी चाल चलें, यानी कि हमारा किरदार, हमारा चाल चलन जो है वो अच्छा होना चाहिए। असांखे घुर्जे त धणी सघोरे खे यादि करियूं ऐं संदसि हुकम ते हलूं। हमें चाहिए कि धणी सघोरे यानी कि अल्लाह ताला को याद करें और उसके बताए हुए हुक्मों पर अमल करें। सबक में मौजूद ॾुखिया लफ़्ज़। हर हंध हर जगह, नथा ॾिसूं नहीं देख सकते, ॼाणे थो जानता है, लुकियल लुकियल काम, पोशीदा काम, गुझा काम, गुझे मतलब वही लुकियल काम और गुझा काम, दोनों का लफ्ज़ लफ्ज़ी मायने हैं छुपे हुए पोशीदा। चंगा काम अच्छे काम, घुर्जे चाहिए। ॾुखियनि लफ़्ज़नि जी मायना, लफ्ज़ मायने, सबक में मौजूद लफ्ज़ और उनके मायने। हर हंध हर जगह, नथा ॾिसूं नहीं देख सकते, ॼाणे थो जानता है, लुकियल काम पोशीदा काम, चंगी अच्छी। दोबारा पढ़ूंगी स्टूडेंट्स। लफ्ज़ मायने, हर हंध हर जगह, नथा ॾिसूं नहीं देख सकते, ॼाणे थो जानता है, लुकियल काम पोशीदा काम, चंगी अच्छी। सबक में मौजूद हेठियनि जुमलनि में ख़ाल भरियो। हिन सारे जहान खे डैश पैदा कयो आहे। हिन सारे जहान खे डैश पैदा कयो आहे। नंबर दो, हुन पंहिंजी कुदरत सां डैश बणाया आहिनि। हुन पंहिंजी कुदरत सां डैश बणाया आहिनि। नंबर तीन, अलाह साईं ॾाढो डैश ऐं डैश आहे। अलाह साईं ॾाढो डैश ऐं डैश आहे। हू हर हंधि हाज़िर आहे। हू हर हंधि डैश आहे। नंबर पाँच, हुन असांखे इन्ही लाइ पैदा कयो आहे त डैश करियूं ऐं डैश हलूं। स्टूडेंट्स दोहराई करूंगी दोबारा से।
अलिफ़, हेठियनि जुमलनि में ख़ाल भरियो। नंबर वन, हिन सारे जहान खे डैश पैदा कयो आहे। नंबर टू, हुन पंहिंजी कुदरत सां डैश बणाया आहिनि। नंबर तीन, अलाह साईं ॾाढो डैश ऐं डैश आहे। नंबर चार, हू हर हंधि डैश आहे। नंबर पाँच, हुन असांखे इन्ही लाइ पैदा कयो आहे त डैश डैश करियूं ऐं चङी डैश हलूं। हिस्सा बे, हेठियनि लफ़्ज़ पंहिंजे जुमलनि में कमु आणियो। लफ़्ज़ जुमला। महिरबान हाज़िर, महिरबान हाज़िर। हिस्सा जीम, पढ़ो ऐं जुमला पूरा करियो। पढ़ो ऐं जुमला पूरा करियो। असांखे अलाह ताला जो हुकम आहे त डैश करियूं। असांखे अलाह ताला जो हुकम आहे त डैश करियूं। नंबर दो, मूंखे उस्ताद जो हुकम आहे त डैश करियूं। मूंखे उस्ताद जो हुकम आहे त डैश करियूं। नंबर तीन, मूंखे बाबा जो हुकम आहे त डैश करियूं। मूंखे बाबा जो हुकम आहे त डैश करियूं। नंबर चार, असांखे सरकार जो हुकम आहे त डैश करियूं। असांखे सरकार जो हुकम आहे त डैश करियूं। हिस्सा दाल, हेठियाँ लफ़्ज़ पंज पंज पैरा लिखो। हेठियाँ लफ़्ज़ पंज पंज पैरा लिखो। स्टूडेंट्स, इसका मतलब है कि ये जितने भी लफ्ज़ आपको दिए गए हैं उनको आपने पाँच पाँच दफ़ा लिखना है अपनी कॉपी में। खालिक, बाजारो, रोज़ी, गुछा, हुक्म। खालिक, बाजारो, रोज़ी, गुछा, हुक्म। स्टूडेंट्स, आपको अपना घर का सारा काम अपनी कॉपी में करना है। आप अपनी कॉपी पे अपना नाम, क्लास और स्कूल का नाम लिखेंगे और हर बुध की सुबह सुबह नौ बजे से लेकर नौ बजे से लेकर ग्यारह बजे तक अपना काम जो है स्कूल ऑफिस में जमा करवाएंगे। क्लास ख़त्म करते हैं इस दुआ के साथ। घर में रहें, महफूज रहें, अपने हाथों को बार बार साबुन से धोएं। हम महफूज तो पाकिस्तान महफूज। शुक्रिया।